मेरपूर अपार्टमेंट्स अबास टावर तुसाने खावानी जन्नत मैंने आणिया तुसानी आज जी मेरपूर अपार्टमेंट इच अपना अपार्टमेंट बुप कराओ मिट जी ये पीनो ठीक मे पाणी ने फिर मो का ले लपूर लगा मिरपूर अपार्टमेंट्स मिरपूर अपार्टमेंट्स जेकेन न्यूस असलाम ओलाइकूं जेकेन न्यूस के साथ मैं हूँ जुनेद अनसारी आज की हेडलाइन आजाद कश्मीर के सीनिर वजीर चोधरी महम्मद यासीन ने कहा है के वजीर आजाद कश्मीर चोधरी अब्दलमजीद को काबीना और पारलीमानी पार्टी की मकमल ताइद और हमायथ हासिल है आजाद कश्मीर के साबक वजीर आजम बैरिस्टर सुर्टान महमूद चोधरी ने कहा है कि आसफ अली जर्दारी ही इस वक्त पाकिस्तान में वो वाहिद सियासदान है जो मुल्क को दरपेश अंदरूनी और बैरूनी चैलंजिस से निकाल सकते हैं मुस्लिम लीग नूर आजाद कश्मीर के मरकदी रहनमाओ मिम्बर कानून साथ असंबली बैरिस्टर इस्थार गेलानी ने कहा है कि पीपल्स पार्टी की हकूमत में आजाद कश्मीर में तारीख की बत्तरीन करप्शन शुरूब कर रखी है हजीरा शहर में महंगाई का जिन वे काबू सब्सी फलों और गोश्ट की कीमतों को आग लग गई महंगाई माफिया को काबू करने के लिए इंतजामिया ने भी हिकमत अमली त्यार कर ली आब रोजाना की बन्याद पर अफसरान अचानक छापे मारेंगे आजाद कश्मीर के जदीद तरीन शहर मीरपूर में विजली के खंदों पर उलजी तारे मोत बांटने लगी मंडोल तता पानी सड़क की तामीर का नाकिस काम जारी महकमा की मिली भगत से कौमी खजाने को क्रोड़ों रुपे का नुकसान आजाद कश्मीर के सीनियर वदीर चोहदरी मुहम्मद यासीन ने कहा है के वदीर आजम आजाद कश्मीर चोहदरी अब्दलमजीद को काबीना और पार्लीमानी पार्टी की मुकमल ताईद और हमायत हासिल है मियुंसिपल कारپوریشن میرپور کے ملازمین کو رہائشی سہولیات فرام کرنے کے لیے کو آپریٹیو سوسائیٹی اسلام آباد کی طرز پر ہاؤسنگ سوسائیٹی بنائیں گے मियुंसिपल कारپوریشن میرپور کے غیر جریدہ ملازمین کے نو منتخب عودہ داروں کی تقریب حلق پرداری سے خطاب کرتے ہوئے چودری محمد یاسین نے کہا کہ صدر پاکستان عاصف علی زرداری کی طرف سے 20 अरब रुपे के बेल आउट पैकेज से आजाद कश्मीर में बिला तखसीस तामीर और तरक्की होगी खिता माशी तोर पर खुशाली के जानब गामजन होगा चोधरी मौमद यासीन ने कहा के वजीर आजम आजाद कश्मीर चोधरी अबनलमजीद को काविना और पारल्लेमानी पार्टी की मुकमल ताईद और हमायत हासल है हकुमत टीम की हैसियत से काम कर रही है और ने कहा कि तामीर तरक्य के लिहाज से एक साल की हकूमती कारकरदगी गुजिशता साट सालों से बेहतर है सीनिर वजीर ने कहा कि सरकारी मलाजमीन हकूमती हदायात के मताबक अपने फराइज मनसभी दियानतदारी और फर्जशनासी के तहत अंजाम दें गफलत और लापरवाही की गुझाइश नहीं है तकरीब से एड्मिनस्ट्रेटर मिनसबल कारपरेशन चोधरी मुहमद मनशा, शौकत राजा, चोधरी सिद्धीक और दिगर मुकर्री ने भी खिदाब किया आजाद कश्मीर के साबक वजीर आजम बेरिस्टर सुल्तान महमूद चोधरी ने कहा है कि आसफली जर्दारी ही इस वक्त पाकिस्तान में वो वाहिद सियासतदान हैं जो मुलक को दरपेश अंदरूनी और बेरूनी चेलिंजिस से निकाल सकते हैं और मुलक में इस सहकाम ला सकते हैं आजाद कश्मीर में बतोर चेर्मेन इंतहाबी महिम चलाकर पार्टी को कामयाब कराया था इसी तरह वो पीपल्स पार्टी की पाकिस्तान में बी इंतहाबी महिम चलाकर कामयाब कराएंगे चुड़ोई में इफ्तार डिनर से खिताब करते हुए बैरिष्टर सुल्तान मेमूद चोधरी ने कहा कि जिस तरह इने मरकजी क्यादत के साथ पीपल्स पार्टी के कारकुनों और अवाम की हमायत हासल है इस पर इने फखर है वो इस अजन का इजहार करते हैं कि जिस तरह उनोंने आजाद कश्मीर में बतोर चेर्मेन इंतखाबी महम चलाकर पार्टी को कामयाब कराया था इसी तरह वो पीपल्स पार्टी की पाकिस्तान में भी इंतखाबी महम चलाकर कामयाब कराएंगे और ने कहा कि सदर पाकिस्तान आसफ अली जर्दारी इस वक्त पाकिस्तान में वो वहिज सियास्टदान है जो मुलक को दरपेश अंदरूनी वो बुरूनी चैलिंजेस से निकाल सकते हैं बरिश्र सुल्टान में मुच चोधरी ने मजीद कहा कि चड़ोई में पहले एक अलाइदा नजाम था जहां गरीब और अमीर के दरमयां खलीच पाई जाती थी मैंने घर गर और गाउं गाउं जाकर मुस्लिम कानफरस की जागिरदारा नजाम का खात्मा किया और मेरी दिन रात की कावशों के नतीजे में चुड़ोई पीपल्स पार्टी का कला बना मुस्लिम लीग नून आदाद कश्मीर के मरकजी रहनमा उमिंबर कानून साथ असम्बली बेरिस्टर इफ्तखार गेलानी ने कहा है कि पीपल्स पार्टी की हकुमत ने आदाद कश्मीर में तारीक की बत्तरीन करप्शन शुरूप कर रखी है मुस्लिम लीग नून जल्द हकुमत के खात्मे के लिए तहरीक चलाएगी बरिश्टर इफ्तखार गेलानी ने कहा कि आदाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी को सदर आसफ अली जर्दारी ने करप्शन का मखसूस एजड़ना दे कर अवाम पर मसल्लत किया था जेके नियूस से गुफ्तगो करते हुए उन्होंने कहा कि आज पीपल्स पार्टी की हकुमती करप्शन के खिलाफ हुकमरान जमात के मिमरान असंबली और रहनमाच चीख चीख कर मजीद हकुमत की करप्शन को मनजर आम पर लाने में मसरूफ हैं और ने कहा कि मसल्म लिगनून आज़ाद किश्मीर की मौजूदा करप्ट हकुमत के खिलाफ एदल फितर के बाद एहतजाजी तहरीक चलाने की काल दे सकती है बरिष्टर इफ्तखार गिलाने ने कहा कि हुकमरानों को मजफराबाद के साथ दुश्मनी महंगी पड़ेगी आज़ाद खिते में मेरट की पामाली और नाइनसाफी किसी बड़े तूफान का पेशखेमा साबत हो सकती है हजीरा शहर में महंगाई का जिन बेकाबू सबजी फलों और गोश्ट की कीमतों को आग लग गई महंगाई माफिया को काबू करने के लिए इंतजामिया ने भी हिकमत अमली तियार कर ली अब रोजाना की बन्याद पर अफसरान अचानक चापे मारेंगे हजीरा की इंतजामिया का कहना है कि अगर अवाम निशान दही करें तो ग्रांफ रोशों मुनाफाखोरों और गयर मेरी अशिया फरोखत करने वालों को कानूनी गिर्फ्त में लाया जाएगा गुजिशता रोस मजिस्टरیट हजीरा ने बाजार का अचानक दोरा किया और सबजी और फरूट बैकरी मुर्गशाप की दुकानों पर रेट लिस्टें चेक की अश्या-खूर्दोनोश के मियार को चेक किया, मजिस्टरेट हजीरा ने रेट लिस्टे आविजा ना करने पर मतदद दखंधारों को जरमाना किया गोश्ट की दुकानों पर महंगे दामों गोश्ट फरोखत करने पर मोका पर जुर्माने और गृफतारियों का हुक्म दिया गया शेहरियों ने जेके नियूस से बात करते हुए कहा कि जब इंतजामिया बाजार का दोरा करती है तो रेट लिस्टे आविजा हो जाती है जेके नियूस के निशानदेई पर एक दुकंदार जो महंगे दामों फरोट फरोखत करता था रंगे हाथों पकड़ा गया मजिस्ट्रेट ने मौका पर पांच सुर्पे जुर्माना किया और आइंदा रेट लिस्ट के मताबक सबजी और फरोट फरोखत करने का हुकम सादर किया अशेय पुर्दोनेश आपको मिर रही है मंडी से इसमें कितना रेलीफ आपको मिर रहा है जो मनदी से मिर रही है वहां रेट लिस्ट आविजा है पर आपको प्राइस क्रूंट्रोल कमेटी है उसने जो रेड़ लिस्ट दी है क्या उसी के मताबक आप इसको बेच रहे हैं तो फिर किस तरह आप इसको अफॉर्ड कर रहे हैं अगर आपको वहां से चीजे महेंगी मिर रही है तो इनका रेड़ सही है और उपर से जो मिर रही है चीजें बहुत और बहुत नहीं हैं तो फिर किस तरह आप इसको मैनेज कर रहे हैं बस इसी तरह कुछ अपने नुक्सान से अच्छा आप रहे हैं और यह एक ररीफ प्रोग्राम जो अवाम को दिया है उसी के मताबक आपने सामान बेचना है तो फिर आयल महेंगा है तो कै कैसे आप इसको मैनेज कर रहे हैं यह जिए यह मारी इंकरामिया से मीटिंग हुई थी और हमने इस बार फराक दिजी सी अपनी तरह से कोई रेट अमने उन से नहीं मंगे बलके जो रेट मारे थे उससे हमने को इस तफ़ार रमजान में हम जो हैं रेकरी वाले और मुठाई निएंट मिर रही हैं, जेट सूुर रुपए अकि profes मीर रहा है, एक सूर रुपे अकिल ओं मिर रहा है और केला किस तरह मिर रहा हथ हो एक सुनवाय रुपे केला मिर रहा है किसी लेवल पे भी तो या फिर लिफ का भी मिल रहा है भाँ आजाद कश्मीर के जदीद तरीन शहर मीरपूर में बिजली के खंबों पर उलजी तारें मोत मांटने लगी कई कीमती जाने जाय हुई मगर अर्बाब एक्तियार और महकमे बरक्यात की पुरिस्रार हामोशी और मुझरुमाना गफलत जारी हाथसात में कई लाइन मैन भी खलाक हो चुके हैं कहने को तो मीरपूर आजाद कश्मीर का जदीद तरीन शहर है लेकिन इस शहर में कई काम ऐसे किये जा रहे हैं जो आम इंसानों के लिए जान लेवा साबत हो सकते हैं ऐसा ही कुछ हाल महकमे बरक्यात आजाद कश्मीर का है आजाद कश्मीर के इस जदी तरीन शहर मीरपूर में जावजा बिजली के खंबों पर तारों का ऐसा उलजाओ है जैसे शिकारियों के फंदे बिजली के खंबों से ट्रासफार्मर तक जाते जाते कई तार जमीन पर गिर पड़ते हैं और बाज उकाद तो ये गाड़ियों पर गिरकर हाथसात का बायस भी बन रहे हैं बिजली के तारों से उलजकर कई मुलाजमीन लाइन मैन भी अपनी जानों से हाथ दो बैटे हैं अवाम ने हकूमत आजाद कश्मीर और महकमा बरक्यात के आला हकाम से मतालबा किया है के मौत बांटी हुई हवा में मौलक लटकती हुई इंतारों को दुरूस्त करके इंसानी जानों के जिया को रोका जाए मंधोल तता पानी सड़क की तामीर का नाकिस काम जारी महकमा की मिली भगत से कौमी खजाने को करोड़ों रुपे का नुकसान दिया जा रहा है करोड़ों रुपों में तामीर होने वाली सड़क का मेकप एक माह में ही उतर गया मंधोल से तता पानी सड़क की तामीर का नाकिस काम जारी महकमा की मिली भगत से करोड़ों का मनसूबा तातल का शिकार हो रहा है MLA हलका की भी अद्मे तवज्जों की वज़ा से अवाम का शदीद एहतिजाद जारी है ठेकदार अपनी मर्जी के मताबक काम कर रहा है मुनसूबा को शुरू हो एक साल से जायत का अर्सा हो चुका लेकिन अभी तक अड़हाई किलो मीटर सड़क तामीर नहीं हो सकी मसला हल करवाएं यहां पर लेंगे एक प्रेक हमारे साथ रहिए का नीरपूर अपार्टमेंट्स अबास टावर तुसाने खावानी जननत मैं थे आणिया तुसानी आज जी मीरपूर अपार्टमेंट इच अपना अपार्टमेंट बुक कराओ क्यों मीट्व जी ये पीनो ठीक में पानी ने फिर मोका ले लपूर लगा मीरपूर अपार्टमेंट्स जाइंट एक्शन फोरम पुंच के जेरे इहतमान बिजली की गहर इलानिया लोड़ शेडिंग के खिलाफ हर्टाल के दोरान तमाम कारुबारी मेराकस बंद रहे और ट्रांसपोर्ट का पहिया भी जाम रहा अंजुमन ताजरान बाग की शडर डाउन हर्टाल रही ताजरों की एक्शन कमेटी ने पूरे शेहर में हर्टाल को मानिटर किया और किसी को खिलाफ वर्जी नहीं करने दी गई अंजुमन ताजरान ने एक्शजाजी मजाहरा किया और जलूस निकाला जलूस ने शेहर का चक्र लगाया और मेंट पुल को बंद करके धरना दिया वाबडा और बरक्याद के खिलाफ नारे बादी की गई इस मुका पर पॉलीस की भारी नफरी भी मौजूद थी हैदरी चोक में इहतजाजी जल्सा मुनकत किया गया जल्सा से खिताब करते हुए मकररीन ने कहा कि हमारी हर्टाल पुर अमन है अगर लोड शेडिंग का खात्मा ना हुआ तो बाग में वाबडा और बरक्याद के दफातर पर कबजा कर लेंगे और पुर्तशद्धु तहरी का आगास करेंगे मकररीन ने कहा कि आदाद कश्मीर की जरूरत 325 मेगावाट है जबके मंगला डैम से 1200 मेगावाट बिजली पैदा हो रही है मकररीन ने कहा कि वाबडा पाकिस्तान के खिलाफ नफरत पैदा कर रहा है मीरपूर में जगा जगा खुले वीजा कंसल टैमसी दफातर अवाम को लूटने के अड़े बन गए इंतजामिया ने भी आँखें बंद कर ली सादा लोह अफराद को रोजाना की बन्यादों पर लूटा जा रहा है जेके नियूज की खसूसी रिपोर्ट मिनी लंदन वीजा अजेंटू के लिए चरागा का रूब दार गया है इस कारबार को हासा नफ़ा बक्ष गर्दानते हुए इस काम से नाबल्द हर दूसरा शक्स दीदा जेब दफातर खोल कर इस बहती गंगा में हाथ दो रहा है मीरपूर की मारूफ शहरा डिफेंस रोड पर जैरी फडेक्स दफ्तर के इर्द गिर्द काइद आज़म स्टेडियम समेथ मीरपूर शहर के मुखलिफ सेक्टर्स में इन एजेंटू के दरजनु दफातर मुजूद हैं जिनकी किसी किसम की ना तो रिजिस्टरेशन की गई है और ना ही ये अफराद वीज़ा के मतलक अमूर के माहिर हैं इन वीज़ा अजेंटू में से अक्सर पंजाब के शहरों के लोगों की है अब तक मतदद वाकियात में शहरी लाकों रुपे से महरूम हो चुके हैं जबके बरतानुई अमिगरेशन के असूल के लिए फ़ाम बरने और दिगर लोजमात के लिए भी शहरीयों से हजारों रुपे बटोरे जाते हैं वीजा अजेंटों के शकार सादालो शहरीयों के साथ साथ बैरूने मुलक जाने के लिए जनून की हाथ तक जाने का शोक रखने वाले नوجवान और बिल खुसूस तरकीने वतन होते हैं जेके नियूस की रिपोर्ट के मताबक इस वक्त शहर में 80% तजाहिट अजेंट गेर कानूनी तोर पर इस कारवार में शहरीयों को नुकसान पुंचा रहे हैं अफसोसना कामर ये है कि जिली इंतजामिया ने सुर्टेहाल से आगाई होने के बावजूद इस सिसले में मुझरमाना खामोशी इक्तियार का रखी है और दूसरी जानब शेरियों को लूटने का लेसा इस दे रखा है मीरपूर में जाब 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 खुले जाली वीजा सेंटर्स में आई लोस लोगों को मुख्लिफ जहां से देकर लूटा जा रहा है जबके अफसोसना कामर ये है कि जिली इंतजामिया ने सिसले में मकमल खामोशी इक्तियार का रखी है कैमरा मैंन मुहम्मद अली शा के साथ अधना जबार मुगल जैके नियूस मीरपूर आजाद कश्मीर आजाद कश्मीर सकाफ़त तहजीब और तमद्दून का नाम है खेलों में अगर हकूमत सरपरस्टी करे तो मार्शल आर्ट में भी नौजवान आला करकरदगी का मुझाहरा करके दुन्या भर में पाकिस्तान और आजाद कश्मीर का नाम रोशन कर सकते हैं मार्शल आर्ट का खेल जमाने कदीम से नौजवानों में बेपनाह मकबूलित रखता है जहीर जाफरी गुजश्टा कई सालों से मीरपूर आजाद कश्मीर में इस नादिर खेल को ना सिर्फ तने तनहा जिन्दा रखे हुए हैं बलके उनकी काविशों से उनके कई तालिब इलम इस वक्त दुनिया भर में कश्मीर और पाकिस्तान का नाम मार्शल आर्ट में रोशन कर रहे हैं गुजश्टा रोश उन्होंने आफीसर्स कलब मीरपूर में इनी नोजवानों और बचों की तरबियत मुकमल होने वाले ने बैच में नुमाया कारकरदगी दिखाने वाले मार्शल आर्ट्स प्लेयर्स की होसला अफजाई के लिए तक्रीब तक्सीम इनामात का इनकात किय सदर कश्मीर प्रेस कलब मीरपूर सेद आबिध हुसेन शाह मुस्लिम कानफर्स के नोजवान रहनुमा वकास अश्रफ और दीगर अमायदीन शहर ने जहीर काजमी मार्शल आर्ट्स डान के हमरा बच्चों और नोजवानों में इनामात तक्सीम किये आजाद कश्मीर का ये खिता इनतहाई जरहेज है लेकिन जरूरत इस अमर की है कि सिवल सुसाइटी और मोहियर हजरात के साथ साथ सबसे पहले रियास्त और हकूमत अपने फराइज अदा करें और उन नजवानों की होसला अवजाई करें जो नई नसल की तोज्योग मनशा हम तीगा पेगां में हम जहां जाते हैं जैसे कि आल पुझाब हैं हमने थर्ड पोडिशन ली तो इस इता जो नेक्स हमार टार्गेट है वो आल पाकिस्तान नैश्व पाकिस्तान है उसमें भी हम लोग मेटल लेकिया सकते हैं अगर हमारी मगदू सरपरस्ती की जाए जबक आज उनको उनकी सारी टीम को इस कलब में परफार्मस देने पर उनकी सारी परफार्मस को देकर मैं अपने तोर पर बहुत सरपराइस हुआँ और उनकी तमाम जो एक दास्तान है अपने इस कलब की कि नैशनल लेवल तक हमारे जो लड़के जो गोर्ड मेडल हसल किया मैं सम है कि हमें इस तरह के टैनेंटि लड़कों को हमें बूस्ट अब डेना चाहिए तक हम कोमी लेवल तक पहले अजाद किश्मीर लेवल तक खे ले उसके वागत को मैं अजाद किश्मीर से मतलबा करता हूँ किसी भी कौम के मुहजब होने का अंदादा कवानीन पर अमल दरामत से लगाया जा सकता है ट्राफिक कवानीन की खलाव वर्जी से हलाकत हेथ हासाथ जनम लेते हैं मीरपूर में ताइनात मोटरवे के तर्ज की ट्राफिक पॉलीस को पेशा वाराना तर्बियत की सक्स दरूरत है इस हवाले से देखते हैं जेके नियूस की ये खूसी रिपोर्ट आजाद किश्मीर के शहरों मजफराबाद, मीरपूर, कोटली और भिंबर में नई मोटरवे तर्ज की पॉलीस की ताइनाती एहसन इकदाम है माहरी इन के मताबक नई ट्राफिक पॉलीस की पेशा वाराना तर्बियत पाकिस्तान मोटरवे पॉलीस की माहराना तर्बियत के मकाबले में इनतहाई कम है नई ट्राफिक पॉलीस अगरचे कोई बड़ी तबदिली लाने की एहल नहीं मगर अवाम का कहना है कि पहले की निस्वत काफी बेहतरी आई है मीरपور में अब भी क antagon शिकनी के मुर्तिक होते हैं कानून तोडने की जसारत अक्सर ऐसे अफराद करते हैं जो समझते हैं कि इनकी मोटी खाल पर कानून असर नहीं करता बासर अफराद का कानून शिकनी का इर्त्काब लाकानूनियत का महौल पैदा करता है जहां पेशावाराना तर्बियत पॉलीस की जरूरत है वहीं अवाम को भी ये समझ ना होगा कि कानून की पासदारी महजब कौमों का शेवा है पॉलीस ने अपना ये काम शुरू किया ज़िए ट्रैफिक बार्डन मैं समझता हूँ कि आज तक जो बड़ी तब्दिली आई है वो नहायत खुशाएं ने सबसे पहली बात ये कि ट्रैफिक कवानीन का सिरे से यहां कोई उस तरह का तस्वर मौजूद ना था और जो लोग भी जो हैं वो किसी के इस पास लाइसेंस मौजूद है नहीं है ये तक्सीस नहीं थी कि हम कैसे जो है वो इस ट्रैफिक को जो है वो कंट्रोल किया जा सकेगा तो ये ट्रैफिक पुलिस के आने से जो है मैं समीच हूँ कि आज जो महोल हम देख रहे हैं पूरे शेहर का वो यक्सर बदल गया है यह जो हमारी नजर से यह कंस्टेबलान गुजर रहे हैं तो मैंने उनको देखा कि किसी को अमबर 22 साल है किसी की 20 साल है और जिस तरह का उनका भीहवियर है नो डोट के वो अच्छे कास के लिए सामने उनको लाए गए हैं लेकर उनको भी ट्रैफिल गुरूर्स का नहीं पता क्योंकि उनके लिए तर्बियत को ना बहुत जरूरी था और यह तर्बियत को एक दो मा के लिनी होती पाकस्तान में जहें जो ट्रैफिक पॉलीस है जो मोटर वेप है जीटी रोड को जिसके कहते हैं उस पर है लेकर उस से जब आम उनसे बात करें तो वो कहते हैं कि साला साला हम ने यह तर्बियत असल की हुई है और उनका गाड़ी रोकने का अंदाज उनका बात करने का अंदाज और उनका कागज तलब करने का या जो ट्रैफिक रूल्स की खलाब वर्दी करते हैं उनकी निशानदी करने का अंदाज इनसे बिलकुल मुख्तलिफ है और जहां जब यह किसी को रोकते हैं तो जिस तरह मैं आज S.S.P. साब से भी बात किया तो यह जिस तरह उनको रोकते हैं उससे यह अदाज़ा ओ llजाता हैं कि इनका भी हैवियर कैसा है मैंने उनको रहे दिया कि आप जाएं ताजरान के जो नमाइंदगान हैं उनसे भी बात करें जो उनके पास लोग आते हैं वहां पर फी उनको भी आगाई दी जाए कि आपने कहां पर गाड़ी पार करनी है आप पर अतार कर बंदे और अपने शापन के लिए आना है ये उनके लिए बेतर होगा यू टर ने लेते हैं ये एक तम उस पे आक्सिजएंट हो जाता है और एक लम्हे में फॉर इनसान जो जाया हो जाता है। उस पे ये बहुत अच्छा इनने की है कि जब आप यूटर नहीं लेंगे या पॉलिस चलान करती है। जिस बंदे का चलान होगा वो दुबारा इस तरह नहीं होगा। वो सिद्धी अपनी लाइंपे जाएगा और यू मॉबाइल इस्तमाल करना छोड़ दें तो बाकी दो वाइलेशन छोटी हैं लेकिन यह ड्राइविंग के दुरान मॉबाइल यूज करना यह बहुत बड़ा जर्म है। ट्रैफक कावनीन जो हैं वो बनेदी तोर पर जब भी किसी भी माशरे में किसी सिस्टम को चलाने के ल के लिए अपने आपको एक डिस्सिप्लिन कौम नजर आने के लिए ट्रैफक लाब की पाबंदी करना अपनी जान को बचाने के लिए बेतर है बलके दूसरे लोगों की जान को भी सेफ करने के लिए करने का एक तरिका है और इनको समझना और उन पर अम्र करने में हम सब की पुलीस को जदीद वसाइल से लेस करना हकूमत की जिमादारी है माजी की तरह अगर पुलीस को अपनी गाड़ियों में पिट्रोल डलवाने के लिए अवाम की जेबें साफ करने पर मजबूर रखा गया तो ट्रैफक कौानीन पर अमल द्रामत नहीं हो सकेगा और इसी के साथ आज के खबर नामे से जुनेद अमसारी को दीजिए अजासत मजीद खबरों और तादतरीन अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेब साइट www.jknews.tv अल्लाह नगेवान